नमस्कार दोस्तों, Arallywood पर आप सभी का स्वागत है। आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फर्स्ट टाइम वीडियो, जो भी व्यक्ति फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, सब्सक्राइब करके यहाँ पर बेल आइकन बनाएगा, ठीक है। और बेल आइकन बनाएगा तो इसको यहाँ से आप लोग ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट, सुप्रीम कोर्ट का सीधा का सीधा आदेश बताने वाले हैं इस वीडियो में, सीधा डायरेक्ट ऑर्डर, डायरेक्ट ऑर्डर बिना किसी इनडायरेक्ट ऑर्डर का, ठीक है। वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो ध्यान से देखिएगा। यदि इधर उधर झांकेंगे, इधर उधर परेशान होंगे, हिल डुल करेंगे तो फिर जो है आपको ऑर्डर समझ में नहीं आएगा। इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा। कुछ भी पूछना हो कमेंट कर लीजिएगा दोस्तों। और हमेशा खुश रहना, खुश रहेंगे तो फिर जाके आपकी जो समस्या है वो सॉल्व रहेगी। सुप्रीम कोर्ट का जो ताज़ा अपडेट है वो हम आपको बताने वाले हैं और आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। देखिए यहाँ पर जैसा कि थंबनेल में देखा आपने दोस्तों, यहाँ पर देखिए आदेश दिखाएंगे हम आपको, तुरंत दिखाएंगे आदेश। बारह महीना मिलेगा, क्या क्या मिलने वाला है बारह महीना। और यहाँ पर देखिए एनपीए और moratorium दोनों पर बात करेंगे, क्या एनपीए एनपीए और moratorium ये सब क्या बारह महीना मिलेगा, इन इस पॉइंट पर बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट का सबसे सख्त आदेश हम दिखाएंगे और वो भी आज है दोस्तों, सत्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस है और बहुत अच्छा और सबसे अच्छा दिन है आज का। और जो आप वीडियो देख रहे हैं और आपकी समस्या पूरी की पूरी सॉल्व होने की हंड्रेड परसेंट गारंटी है, बिना किसी वारंटी का, ठीक है। चलिए सबसे ताज़ा वीडियो देख रहे हैं आप और आप लोगों के लिए खुशखबरी वाली न्यूज़ हम लेके आते हैं। और हमारा मकसद होता है जो आपकी जो समस्या वो सॉल्व हो जाए, हमेशा आप टे, टेंशन फ्री रहें, डेली टेंशन फ्री रहें। Arallywood का वीडियो देख के हमेशा टेंशन फ्री रहिए और हम टेंशन में रहेंगे तो दिक्कत परेशानी परेशानी वाली बात होगी। देखिए सबसे पहले यहाँ सुप्रीम कोर्ट आज के डेट में भी ओपन है, चिंता करने वाली बात नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई है वो चलती रहती है हमेशा। यहाँ पर देखिए चल ही रही है, जब इसका भी अभी अपडेट बताएंगे आपको सारी चीज़ें। सबसे पहले हम दोस्तों चलेंगे, आपको ले चलते हैं घुमाने घुमाने के लिए। घुमाने के लिए कहाँ ले जाएंगे दोस्तों? सबसे पहले हम घुमाने के लिए लेके चलेंगे गूगल पर। गूगल पर जब आप घूमने फिरेंगे, वॉकिंग करेंगे, टहलेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर जैसे टहल आप घूमते घूमते आ जाएंगे, Arallywood स्टार्टअप गूगल पर सर्च कर लेना। जैसे सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा, ये देखिए भारत सरकार का ये ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर देखोगे तो आपको Arallywood के बारे में वो सारी जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पर देखिए dot dot G O V dot in, ये भारत सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट है। यानी Arallywood पर जो भी जानकारी आपको मिलती है हंड्रेड परसेंट प्रूफ के साथ में, बिना किसी वारंटी का, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ में। याद कर लेना इस चीज़ को, ठीक है। हम कभी भी पूछ सकते हैं ये सारी चीज़ें, याद रखना। ये मत सोचना जो आप केवल वीडियो देख रहे हैं तो कि हम आपसे कुछ पूछेंगे नहीं, कभी भी पूछ लेंगे और हम आपको ऐसा अपॉर्चुनिटी दे देंगे जो आपको पूछना, आपको बताना ही पड़ेगा कहीं ना कहीं, ठीक है। इस वीडियो में आगे हम बढ़ते हैं दोस्तों। चलिए यहाँ पर आते हैं, अब हम दिखाते हैं आखिर आपको ये जो जो अभी हमने आपको बताया आपको सुप्रीम कोर्ट का ये अपडेट हम देखिए। अपडेट देने से पहले यहाँ पर देखो जो बहुत से लोग परेशान चल रहे हैं, यहाँ पर क्या पूछ रहे हैं, रंजन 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 कमेंट करके पूछ रहे हैं जो दो साल तक इसको भी moratorium चाहिए कि moratorium चाहिए, ठीक है, और हर किसी को moratorium moratorium चाहिए और moratorium देना बहुत ज़रूरी है। यहाँ जीसी सुरेश भी पूछ रहे हैं जो लोगों की हालत बहुत ख़राब है, दो साल तक moratorium चाहिए, पच्चीस लाख से कम से कम जिसका लोन है उसको moratorium भी मिलना चाहिए। और यहाँ पर देखिए बिजनेस भी नहीं चल रहा है लोगों का। ये जीसी सुरेश जी को तो काफ़ी ये भी पुराने सब्सक्राइबर हैं, कमेंट करते रहते हैं और आपका आप सभी लोगों को कमेंट करने के लिए बहुत बहुत ये देखो राजकुमार बोल रहे हैं इसकी समझ, इसको एक्सिस बैंक वाले परेशान कर रहे हैं। और संदीप कुमार के, संदीप आप जाके Arallywood टेक चैनल पर वीडियो देखिए, आपके लिए एक्सक्लूसिव वीडियो आपकी समस्या का समाधान के लिए दो दिन से वीडियो आ रही है, ठीक है, और आपकी समस्या हंड्रेड परसेंट हो। यहाँ पर देखिए इनका जो एनपीए है सबसे बड़ी अभी के अभी का अभी के टाइम पे समस्या चल रहा है दोस्तों, वो एनपीए का चल रहा है और बिना नोटिस का ही गाड़ी खींच के उठा के लेके जा रहा है लोगों का, ठीक है। संदीप आप फिर से हम आपको आपके लिए इस वीडियो में थोड़ी बहुत बताते हैं आपके लिए, ठीक है। और भी ध्यान से देखना दोस्तों, नहीं ध्यान से देखोगे तो फिर पछताएंगे, पछताने की हंड्रेड परसेंट गारंटी है, वो भी बिना किसी वारंटी का। यदि ध्यान से देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी परेशानी सॉल्व होगी। सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों, आप लोग केवल देखते हैं लेकिन उस पर उसको समझ फॉलो नहीं करते हैं। हम लोग आपको बताते हैं जो जहाँ कहीं भी देखते हो, और यहाँ तो आप प्रूफ के साथ ही देखते हैं ना। देखिए सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर देते हुए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑर्डर का लिंक दिया हुआ है, आप सुप्रीम कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हो और हम लोगों की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उससे भी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। सबसे पहले एनपीए देखिए, जो भी लोन इकतीस अगस्त तक एनपीए नहीं हुआ है, डिक्लेयर नहीं किया गया है, उसको एनपीए कोई कर ही नहीं सकता। अब संदीप कुमार के केस में क्या है, इस इन्होंने मार्च यानी देखिए ये मार्च 2020 तक लोन की जो ईएमआई है वो सही से पे किया है, ठीक है, सही से पे किया। अब इनका गाड़ी को उठा के लेके चला गया फाइनेंस कंपनी, तो अब उसके ऊपर इनको कार्रवाई करेंगे तभी तो। अब हाथ पे हाथ धर के बैठे रहेंगे संदीप, सोचते रहेंगे तो फिर कैसे होगा, ठीक है दोस्त। आप आपकी आपने हमें याद है आपने काफ़ी इमोशनल वाली कमेंट करी थी आज से बीस पच्चीस दिन लगभग एक महीना पहले, ठीक है ना। तो आपको काफ़ी परेशानी चल रही है, फैमिली फैमिली प्रॉब्लम भी है, आपकी सिचुएशन काफ़ी गंभीर है, आपने बताया था, ठीक है ना। तो आपको कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, ये बैंकों से बात करनी पड़ेगी, उनको एप्लीकेशन देना पड़ेगा, ये सारी चीज़ उसको बताइए, आप कन्विंस कीजिए उसको। यदि नहीं मानते हैं फिर जाके सुप्रीम कोर्ट के शरण में आइए, हंड्रेड परसेंट आपकी समस्या सॉल्व हो, हो जाएगी, ठीक है ना। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश है ये इकतीस अगस्त 2020 वाले, जो भी Loan NPA नहीं हुआ इकतीस अगस्त 2020 तक, यार खुद सोचो ना, एनपीए का डेट है नब्बे दिन के, नब्बे दिन में Loan NPA होता है, इक्यानवे इक्यानवा दिन। अब देखो एक मार्च 2020 से लेके इकतीस अगस्त 2020 तक moratorium था। अब इस बीच में तो moratorium जब था तो moratorium का मतलब क्या होता है, moratorium में आपका सिविल ख़राब नहीं होता, सिविल ख़राब नहीं होता है तो सिविल में रिपोर्टिंग जो है जीरो जीरो जाएगी, वहाँ moratorium लिख के थोड़ी आएगा, moratorium में मिल गया भी तो। अब यदि यहाँ जीरो जीरो है, जीरो जीरो आ रहा है तो इसका मतलब आपका Loan NPA नहीं हुआ। यहाँ पर जैसे ही सिविल में आपकी रिपोर्टिंग डीपीडी दिखाएगा, नब्बे दिन दिखाएगा, पंचानवे दिन दिखाएगा, थर्टी डेज दिखाएगा, सिक्सटी डेज दिखाएगा, यानी जैसे ही नाइन्टी डेज से ज़्यादा दिखा रहा है इसका मतलब वो एनपीए हो जाएगा, एनपीए हो चुका है, ठीक है। फिर उसके अकॉर्डिंग बैंक आपको रिकवरी के लिए नोटिस भेजेगी, डिमांड नोटिस। अब डिमांड नोटिस अभी कोई भी बैंक भेज ही नहीं सकती। समझ में आ रही मैं क्या बात बता रहा हूँ आपको? अभी की जो हालात है according to Supreme Court interim order, किसी भी बैंक को ये डिमांड नोटिस नहीं भेजेगी। डिमांड नोटिस का मतलब है जो वो एनपीए वाला नोटिस, एनपीए कर दिया आपको और वो रिकवरी करना चाह रहा है, इसीलिए वो डिमांड नोटिस भेजा है। अभी की सिचुएशन में जब तक सुप्रीम कोर्ट का फाइनल जजमेंट नहीं आ जाता है तब तक कोई भी बैंक एनबीएफसी वाला डिमांड नहीं, नोटिस नहीं भेज सकता। यदि डिमांड नोटिस भेजता है और आप सुप्रीम कोर्ट के शरण में आते हैं और सुप्रीम कोर्ट के इस ऑर्डर को कोट करते हैं तो फिर वो यकीन मान के चलो हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ में बिना किसी वारंटी का आपके लोन को एनपीए से निकाल कर वो स्टैंडर्ड अकाउंट में रजिस्टर कर देगा, स्टैंडर्ड अकाउंट में रजिस्टर कर देगा। स्टैंडर्ड अकाउंट का मतलब होता है नॉर्मल जो रिपोर्ट, नॉर्मल तरीके से आपकी ईएमआई पे कर रहे हो, ठीक है ना। ये सारी चीज़ जब आप समझोगे ना तो फिर आपको ये माल महसूस होगा, फील होगा, यार सुप्रीम कोर्ट ने तो इतनी बड़ी राहत दे, दे दी है, घुमा फिरा के जो है अभी ये, ये मान के चलो जो लगभग छः महीना, छः सिक्स मंथ का तो आरबीआई ने डायरेक्ट moratorium दिया था, सिक्स मंथ का आरबीआई ने डायरेक्ट moratorium दिया था और फिर सिक्स मंथ का moratorium एक तरह से समझो moratorium तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने दिया। समझ रहे हो, इनडायरेक्ट की बात कर रहा हूँ मैं, डायरेक्ट की बात नहीं कर रहा। डायरेक्ट यदि सुप्रीम कोर्ट कर दे तो शेयर मार्केट एक ही दो सेकंड में क्रैश हो जाएगा, समझ के बात को। तो वो, वो बात नहीं कर रहा, बैंक ऐसे ही डूब जाएगा फिर। तो इसीलिए हर चीज़ को बात को समझा करो, ठीक है। तो कहने का मतलब यही है दोस्तों, जो आप इन सब चीज़ों को समझेंगे ना, सुप्रीम कोर्ट काफ़ी का जो इंटरिम ऑर्डर है ये अपने आप में एक बहुत ही पावरफुल डिवाइस, पावरफुल टूल्स है जो आम बोरोवर्स के लिए जो है, आ, देखो आम बोरोवर्स के लिए नहीं, ये दोनों तरफ बोरोवर्स के लिए भी और लेंडर्स के लिए भी, लेंडर्स के लिए भी, लेंडर्स को भी जिंदा रखता है। लेंडर्स इन द सेंस जितनी भी बैंक एनबीएफसी है, यदि ये इंटरिम ऑर्डर नहीं होता तो आज आपको देखने को मिलता कई सारे बैंक जो है डूबने के कगार पर पहुंच गए, कई सारे, कई सारे जो एनबीएफसी हैं वो भी डूबने के कगार पर पहुंच गए। और आपको मालूम है जो नॉर्मल जो एनपीए है किसी भी बैंक का, यदि छः परसेंट, यदि सात परसेंट, आठ परसेंट नॉर्मल होता है, ये मैक्सिमम होता है। यदि बैंकों का एनपीए सिक्स परसेंट से ज़्यादा हो, होने लगता है तो उस बैंकों के लिए वो रेड, रेड सिग्नल हो जाता है, रेड एक तरह से समझो तो खतरे की घंटी बजना स्टार्ट हो जाती है, आरबीआई हरकत में आ जाती है, समझ गए बात को। और अभी की जो हालात है और ये सुप्रीम कोर्ट का जो इंटरिम ऑर्डर है ये बैंकों को के लिए भी फ़ायदेमंद है और बोरोवर्स के लिए भी फ़ायदेमंद है, बैंक, बैंक एनबीएफसी सबके लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि बैंकों को डूबने से, एनबीएफसी को डूबने से बचाता है और बोरोवर्स को भी डूबने से बचाता है। बोरोवर्स को डूबने से इस तरह से बचाता है क्योंकि आपका Loan NPA नहीं होगा। एनपीए का मतलब समझते हो, डिफ़ॉल्ट, डिफ़ॉल्ट 90 डेज से ज़्यादा डिफ़ॉल्ट वो नहीं, यानी डिफ़ॉल्ट वो कर ही नहीं सकता, ठीक है। जब डिफ़ॉल्ट नहीं होगा और एनपीए से हटा के स्टैंडर्ड होगा, यानी समझ रहे हो बात को, कितनी बड़ी राहत वाली बात है। यानी Moratorium की जो फैसिलिटी मिलती है, अब अब आप इस बात को समझो, moratorium की जो फैसिलिटी मिलती है प्यारे दोस्त, अब मैं कितना बताऊं यार, ये कितना बताऊं, ठीक है। moratorium में जो रिपोर्टिंग जाती है सिबिल की, और जब आपके लोन को कोई एनपीए करता है तो एनपीए से निकाल कर, मैंने बताया था आपको, किसी ने डाला है अभी इस बीच में, तो वो स्टैंडर्ड कर देगा। स्टैंडर्ड का मतलब मालूम है? स्टैंडर्ड का मतलब मालूम है? लगभग 99% 99% लोगों को यूट्यूब पे मालूम नहीं हो, कंफ्यूज मत रहो। स्टैंडर्ड का मतलब जो होता है ना दोस्तों, जो नॉर्म, एक लाइन में समझ लो इसको, टेक्निकल बताएंगे तो परेशान। नॉर्मल तरीके से जो रिपोर्टिंग जाती है, एक तरह समझो जो आपको डिफॉल्ट होने ही नहीं देता, जीरो जीरो जीरो, आपकी डीपीडी समझ लो जीरो जीरो है, यानी आपका कोई ड्यूज नहीं है, ठीक है ना। तो अब ही यही बात को जब आप समझ जाएंगे ना, तो कहोगे तो हमारे पास तो प्रूफ भी है, सिबिल का सारे डाटा अवेलेबल है, समझ गए बात को। तो यही चीज़ है, इस चीज़ को आप समझिए बात को। यानी सुप्रीम कोर्ट ने बहुत बड़ी राहत देते हुए बैंकों के लिए भी, आम बोरोवर्स के लिए भी बहुत बड़ी राहत दी। हम सभी लोगों का सुप्रीम कोर्ट का बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापन करनी चाहिए दोस्तों, धन्यवाद देनी चाहिए जो सुप्रीम कोर्ट ने बहुत बड़ी राहत दी है, ठीक है। तो अब कोई भी मत कहना जो जल्दी से जल्दी फैसला आ जाए, जितना लेट से फैसला आता है उतनी बड़ी राहत वाली बात होती है। आप लोग कमेंट करके बताओ यदि आपको देखना है जो स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड जो मैं बताता हूँ, स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड अकाउंट का जो सिबिल में रिपोर्टिंग होता है वो क्या होता है, और जो जीरो जीरो जाती है, यदि आपको अपनी आंखों से देखना है सबूत तो कमेंट करके यस बता देना, यस सर मुझे देखनी है। फिर मैं दिखाऊंगा आपको जो सिबिल की जो, जो बैंक ने N B F C N P A करने के बाद जो आपके लोन अकाउंट को एनपीए से निकाल कर स्टैंडर्ड करती है, उसका हकीकत में मतलब समझ आ जाएगी। समझ में आ गई बात आपको? कमेंट कर देना, फिर मैं बताऊंगा, ऐसे नहीं बताऊंगा मैं। ये सब सारी चीज़ बहुत सुपर प्रीमियम चीज़ें हैं जो मैं बताता हूं आपको, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ अब आप लोग टेंशन मत लेना, और टेंशन लोगे ना तो टेंशन अच्छी बात नहीं है, ठीक है। तो कमेंट करके बता देना यदि आपको देखना है तो। और संदीप कुमार आपके लिए तो इतनी सारी हमने प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन बताया, अब आप कम से कम जो है धैर्य रखो, ठीक है। जो हमने आपको Arallywood टेक चैनल पर बताया है ना, कब आज वाली और कल वाली वीडियो देख लेना, तुम्हारी प्रॉब्लम सॉल्व हंड्रेड परसेंट होगी। और यदि तुम सही तरीके से फॉलो, फॉलो अप लोगे और केस वगैरह डालोगे ना, तो सोच लेना आपको बहुत तगड़े तरीके से ज़बरदस्त फ़ायदा होने वाला है, ठीक है ना। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है ये हल्के में मत लेना, ये कोई भी आपके, आपके लोन को एनपीए ऐसे कोई कर ही नहीं सकता। यदि किसी ने किया है तो उनको उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर ये Arallywood टेक चैनल पर आ जाना, इधर इस चैनल पर भी इधर आओगे तो Arallywood टेक इधर है, इधर आप लोग इसको कर लेना ओपन। ओपन करने के बाद ये देखिए, ये जो हमने कल वाली वीडियो देखी बताई थी आपको पंद्रह मिनट वाला, और ये आज वाला, ये दोनों वीडियो को देख लेना। ये मत बोलना जो सर वीडियो देखने के लिए बोल रहे हो, वीडियो देखोगे नहीं तो कहाँ से समझ आएगा, ठीक है। अभी भी इस वीडियो को देखने इतना सारा चीज़ हमने बता दी, फिर भी लोगों को समझ में बिल्कुल भी नहीं आने वाला, ठीक है।
तो आप लोग समझ समझिएगा इस चीज़ को, तो फिर जाके आपको समझ आएगी। जो हमारी जो जानकारी होती है, एक बार आप वीडियो देखोगे तो बिल्कुल समझ नहीं आएगा, जब तक डेली वीडियो नहीं देखेंगे तब तक समझ में नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते आपको सुप्रीम कोर्ट का एक बार फाइनल सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर स्टेटस बताते हैं। यहाँ पर देखिए, सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है अभी के टाइम पर स्टिल पेंडिंग है। पेंडिंग होने का मतलब वही चीज़ है दोस्तों जो सुप्रीम कोर्ट ने राहत वाली बात बताई है, जो आपके लोन, आपका लोन अभी भी according to Supreme Court interim order कोई भी Loan NPA नहीं कर सकता। इस दुनिया का कोई ताकत, कोई ऐसा कोई पावर नहीं है अभी के टाइम पर, जब तक सुप्रीम कोर्ट का ये इंटरिम ऑर्डर ये यहाँ पेंडिंग दिख, दिखता है, कोई भी लोन को एनपीए कर दे। समझ में आगे बात आपको बिल्कुल खुला खुला बता रहा हूँ, बिल्कुल ओपनली। यदि किसी ने भी आपके लोन को एनपीए किया है और आप ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के शरण में चले गए, सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए, तो आपके लोन को एनपीए से निकाल करके स्टैंडर्ड कर देगा। और स्टैंडर्ड रिपोर्टिंग क्या होती है, जिन्होंने एसबीआई से लोन लिया है या कहीं कहीं से भी लोन लिया है, स्टैंडर्ड का मतलब समझ लो जो नॉर्मल तरीके से जो रिपोर्टिंग जाती है, जो आपका डीपीडी वगैरह है वो जीरो जीरो जाता है। समझ में आ गई बात आपको? कुछ बैंक यदि आपका ये ठीक है, बाद में बात करेंगे, वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, समझ में आ गई। तो कमेंट करके बताओ यदि आपको देखना है स्टैंडर्ड बैंक सिविल बैंक में, सिविल में बैंक एनबीएफसी कैसे रिपोर्ट करती है स्टैंडर्ड में जाने के बाद, और जो ये जीरो जीरो के बारे में जाना है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सुप्रीम कोर्ट का बहुत बड़ा धन्यवाद, कोटि कोटि धन्यवाद, मतलब बहुत ज़्यादा धन्यवाद सुप्रीम कोर्ट का जो आम बोरोवर्स के लिए इतनी बड़ी राहत दी। इस चीज़ को आप समझो, अभी तक इंटरिम ऑर्डर का जो हम इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं, आप लोगों को बता रहे हैं, ये इंटरिम ऑर्डर को हल्के में मत लेना, ये बहुत बड़ी चीज़ है जो सुप्रीम कोर्ट ने आप लोगों को दी है। और आज के डेट तक भी सुप्रीम कोर्ट का ये इंटरिम ऑर्डर लागू है, क्योंकि फाइनल जजमेंट आया नहीं है, तो आपके लोन को कोई भी पावर इस दुनिया का, दुनिया का मतलब क्या, पूरे इंडिया का यार, ठीक है, कोई एनपीए नहीं कर सकता। और आप सभी लोगों को हम बार बार बताते हैं दोस्तों, बार बार, हज़ार बार, पचास हज़ार बार, एक lakh, one lakh, more than one lakh times हम आपको बता चुके हैं। वीडियो इतने सारे हैं, हज़ारों वीडियोज हैं हमारे चैनल पर। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you. कुछ भी पूछना कमेंट कर लीजिए, और हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, टेंशन फ्री रहिए। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को करते हैं फिनिश दोस्तों। उम्मीद करते हैं जो आपको सारी जानकारी समझ आ गई होगी। कमेंट करके जरूर बता देना, अदरवाइज फिर कन्फ्यूज रहेंगे, ठीक है ना। Thank you दोस्तों।